इस चैनल पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए 51 वेरी इंपॉर्टेंट ऐसे अंग्रेजी के sentence लेकर आया हूँ जो आम रोज़मर्रा के ज़िंदगी में हम लोग यूज करते हैं। ये सभी लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है, चाहे स्टूडेंट हो, चाहे नौकरी करने वाले लोग हों, क्योंकि हर आदमी अंग्रेजी में उतने अच्छे ढंग से sentence नहीं बोल पाता है, लेकिन अगर हम प्रैक्टिस करें तो हम इन sentence को अपने डेली यूज में ला सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। अपने फ़ायदे की सोचो।
Think of your gain.
Think of your gain. अपने फ़ायदे की सोचो। वह बड़ी भारी भूल थी।
It was a blunder.
It was a blunder. वह बड़ी भारी भूल थी। अगला sentence है, बच्चे को हम बोलते हैं कमीज का बटन अगर खुला हुआ है तो अक्सर हम बोलते हैं अपनी कमीज का बटन लगा लीजिए या अपनी कमीज का बटन लगा लो।
Buttoned up your shirt.
Button up your shirt. अपनी कमीज का बटन लगा लीजिए। ऐसा कभी नहीं होगा।
This will never happen.
This will never happen. ऐसा कभी नहीं होगा। तुम्हारी यहाँ नहीं चलेगी। अक्सर अगर हम किसी को बोलना चाहते हैं कि ठीक है तुम बहुत बड़े तोप हो, तुम्हारी वहाँ चलती होगी, लेकिन तुम्हारी यहाँ नहीं चलेगी, तो इसको हम अंग्रेजी में बोलेंगे
You will not prevail here.
You will not prevail here. आइए अगले sentence को देखते हैं। चाहे कुछ भी हो जाए। अक्सर हम बोलते हैं कभी कभार चाहे कुछ भी हो जाए मैं वहाँ जाऊँगा, तो यहाँ चाहे कुछ भी हो जाए इसका अंग्रेजी होगा
Come what may.
कम what may. चाहे कुछ भी हो जाए मैं वहाँ जाऊँगा। Come what may I will go there. अपने आप को सुधार लो।
Mend your ways.
Mend your ways. अपने आप को सुधार लो। उसे बाहर निकाल दो। कभी कभार हमें इस शब्द का, इस sentence का प्रयोग करना पड़ता है, उसे बाहर निकाल दो, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस पैदा कर रहा है, उसे बाहर निकाल दो। तो इसको अंग्रेजी में हम बोलेंगे
Show him the way out.
Show him the way out. उसे बाहर निकाल दो। अपने जूतों के फीते बांध लो। किसी का फीता खुला है बच्चे को तो हम बोलते हैं अपने जूतों के फीते बांध लो।
Lace up your shoes.
Lace up your shoes. अपने जूते के फीते बांध लो।
अभी अभी कोई आदमी आपके पास आता है, आपका फ्रेंड आता है या कोई रिलेटिव्स आते हैं, वो जल्दबाजी में रहते हैं कि मैं बैठूंगा नहीं, आया हूँ बस तुमसे मिलने के लिए और मिल के चला जाऊँगा। तो हम लोग बोलते हैं जरा बैठिए तो सही। तो इसे अंग्रेजी में बोलना होगा तो क्या बोलेंगे? जरा बैठिए तो सही। इसको बोलेंगे
Do sit please.
Do sit please, जरा बैठिए तो सही। मेरे पास बैठो, इसको बोलेंगे
Sit beside me.
Sit beside me, मेरे पास बैठो। अगर हमें ये बोलना होगा मेरे से दूर बैठो, पहले हमने बोला मेरे पास बैठो तो उसका हुआ सीट बिसाइड मी। अगर बोलना होगा मेरे से दूर बैठो,
Sit besides me.
Sit besides me, इसमें हम एस लगा देंगे, बिसाइड में एस लगा देंगे तो हो जाएगा मेरे से दूर बैठो, मतलब मेरे पास नहीं बैठो। आगे है मुझसे आगे बैठो,
Sit before me.
Sit before me, मुझसे आगे बैठो। अगर किसी को बोलना हो बच्चे पालथी मारकर बैठो तो अंग्रेजी में हम बोलेंगे
Sit crossed leg.
Sit cross leg, sit cross leg on ground, ज़मीन पर पालथी मारकर बैठो। अगर हमें आपस में हम बातचीत कर रहे हैं और अपना एक ओपिनियन होता है, अरे यार जाते जाते उसे कुछ नहीं कहना चाहिए, तो हम इसे अंग्रेजी में बोलेंगे
While going, he shouldn't say anything.
While going he shouldn't say anything, जाते जाते उसे कुछ नहीं कहना चाहिए। वह खेलने लगा, अगर इसे अंग्रेजी में बोलना होगा तो हम बोलेंगे
He began to play.
He began to play. अगर हमें बोलना होगा ही बिगेन टू लाफ, वह हंसने लगा। ही बिगेन टू क्राई, वह चिल्लाने लगा। इस तरह के वर्ड हम sentence हम लोग रोज़मर्रा के ज़िंदगी में यूज करते हैं। तो अगर हम इसको अमल में लाएं तो हमारी अंग्रेजी में निश्चित रूप से इम्प्रूवमेंट होगा। कैसा रहा, कभी कभार हम पूछते हैं भाई तुम गोवा घूमने गए थे, गोवा का ट्रिप कैसा रहा या तुम्हारा परीक्षा कैसा रहा। तो अगर कैसा रहा जैसा शब्द बोलेंगे तो उसके लिए अंग्रेजी के वर्ड है
What about?
What about. अभी आगे चलकर आपको और क्लियर होगा what about का प्रयोग। जैसे तुम्हारा परीक्षा कैसा रहा, इसे हम बोलेंगे अंग्रेजी में
What about your examination?
What about your examination, तुम्हारा परीक्षा कैसा रहा। और अगर हमें बोलना रहा तुम्हारा गोवा ट्रिप कैसा रहा तो हम बोलेंगे
What about your Goa trip?
What about your Goa trip, what about your Paris trip, what about your Delhi trip. तो इस तरह से हम sentence बना सकते हैं। और अगर हमें यह बोलना हो कैसा रहेगा तो उसके लिए हम प्रयोग करेंगे
How about?
How about. आगे देखते हैं how about का प्रयोग।
वहाँ जाना कैसा रहेगा? तो इसके लिए हम बोलेंगे अंग्रेजी में
How about going there?
How about going there, वहाँ जाना कैसा रहेगा। या पिकनिक पर जाना कैसा रहेगा, how about going on picnic, वहाँ जाना कैसा रहेगा। बस बहुत हो गया। कभी कभी हम उब जाते हैं किसी के एक्टिविटी से या बात करते करते कोई बहुत ज़्यादा बोल रहा हो और आपको इरिटेट कर दिया और सुनते सुनते आपका मन बहुत उब गया, तो हम बोलेंगे बस बहुत हो गया। अंग्रेजी में हम बोलेंगे
Enough is enough.
Enough is enough, मतलब अब बहुत हो गया, अब तुम अपना मुंह बंद करो। Enough is enough. जैसी संगत वैसी व्यवहार, इसके लिए हम प्रयोग करेंगे
Kids, kid after kid.
Kid after kid, जैसी संगत वैसा व्यवहार। अभी कोई समस्या ऐसी आ जाती है जो समझ में नहीं आता इसका क्या सोल्यूशन होगा, तो हम बोलते हैं यह चकराने वाली समस्या है, इससे हमारा दिमाग खराब हो रहा है, यह चकराने वाली समस्या है, इसको हम अंग्रेजी में बोलेंगे
It is a baffling problem.
It is a baffling problem, यह एक चकराने वाली समस्या है। अग-, वह वादे का पक्का है। कोई आदमी अपना काम अगर सही समय पर करता है, उसका विश्वसनीयता बना हुआ है, तो वह वादे का पक्का है। इसको हम अंग्रेजी में बोलेंगे
He is a man of word.
He is a man of word, वह बात वादे का पक्का है, वह जो कहता है वो करता है। वह छुपा रुस्तम है, इसको हम अंग्रेजी में बोलेंगे
He is a dark horse.
He is a dark horse, वह छुपा रुस्तम है। उसके बाल सफ़ेद हैं।
He has a grey hair.
He has grey hair, उसके बाल सफ़ेद हैं। अगर कोई हमसे नाराज़ हो जाता है या नाराज़ नहीं भी होता है, तो अगर हमें लगता है कि वो नाराज़ है तो हम पूछते हैं क्या आप मुझसे नाराज़ हो, तो इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे
Are you annoyed to me?
Are you annoyed to me, क्या आप मुझसे नाराज़ हो। कभी कभार ऐसा होता है कि किसी के किसी के बात सुनकर आपका दिमाग ख़राब हो जाता है, फिर लगता है आदमी जो है मुझे बहुत तंग कर रहा है, बहुत परेशान कर रहा है, आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हो, तो बोलते हो मैं उसका दिमाग ठीक कर दूंगा, मैं उसका दिमाग ठीक कर दूंगा। तो हम बोलेंगे
I will fix him up.
I will fix him up, मैं उसका दिमाग ठीक कर दूंगा। वहाँ नंगे पैर मत जाओ। बच्चे को अक्सर नसीहत देते हैं, बच्चे तो कहीं भी नंगे पैर भाग जाते हैं, तो हम बोलते हैं बेटा वहाँ नंगे पैर मत जाओ। तो इसके लिए हम अंग्रेजी में sentence बोलेंगे
Don't go there barefooted.
Don't go there barefooted, वहाँ नंगे पैर मत जाओ। वह सिसक सिसक कर रो रही है, इसको हम बोलेंगे
She is sobbing.
She is sobbing. Sobbing का मतलब होता है सिसक सिसक कर रोना। She is sobbing.
वह कराह रही है।
She is moaning.
She is moaning. Moaning मत कराहना, मोन मतलब कराहना, तो she is moaning. मक्खियाँ भिनभिना रही हैं।
Flies are buzzing.
जब घर में मक्खियाँ ज़्यादा हो जाती हैं तो कहते हैं मक्खियाँ भिनभिना रही हैं, तो फ्लाइज are buzzing. अपना ही घर समझो, तो इसके लिए हम इंग्लिश में बोलेंगे
Make yourself at home.
Make yourself at home, अपना ही घर समझो। उसे जाने दो। कभी कभार बोलना पड़ता है, और अब कोई गेस्ट आए हैं और रुकने का नाम ले रहे हैं, ठीक है उन्हें जाने दो, तो हम बोलेंगे
Let him go.
Let him go, उसे जाने दो। गिलास में पानी डालो, इसको हम बोलेंगे
Pour water into the glass.
Pour water into the glass, glass में पानी डालो, पानी डालिए। ऐसी लड़की और मेरी बहन कभी नहीं, इसको बोलेंगे
Such a girl and my sister never.
Such a girl and my sister never, ऐसी लड़की और मेरी बहन कभी नहीं। वही हमें बोलना पड़ा ऐसा लड़का मेरा दोस्त कभी नहीं।
Such a boy and my friend never.
Such a boy and my friend never, ऐसा लड़का मेरा दोस्त कभी नहीं हो सकता। अभी कभी बोलते लगता है, तो लगता है उसके लिए हम अंग्रेजी वर्ड यूज करेंगे It seems, लगता है, it seems.
It seems.
वहीं अगर हमें बोलना पड़े आशा है कि आप मेरे घर आओगे, तो बोलेंगे
It's hope.
It's hope, आशा है कि बारिश होगी, इट्स होप। कहने की ज़रूरत नहीं है, कहने से पहले कोई अगर कुछ कहने लगा, आपको लगता है कहने की ज़रूरत नहीं है, मैं समझ गया, तो कहने की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए हम प्रयोग करेंगे
No need to say. No need to
no need to say, no need to say, कहने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है, संभावना व्यक्त करते हैं, हो सकता है।
It may be.
It may be, हो सकता है बारिश होगी, हो सकता है मैं आपके घर आऊँ, it may be. अफसोस है, it is regretted, अगर हमें दुख प्रकट करना हो तो बोलेंगे it is regretted, अफसोस है। पैसा सब जगह बोलता है,
Money speaks everywhere.
Money speaks everywhere. यहाँ पैसा सब जगह बोलने का मतलब है कि पैसा को भगवान ने मुंह नहीं दिया बोलने के लिए, लेकिन कहने का मतलब है कि पैसा की उपयोगिता इतनी है कि पैसे से ही रोज़मर्रा की कामें होती है, इसलिए बोलते हैं मनी स्पीक्स एवरीवेयर, पैसा सभी जगह बोलता है। अपनी जान की बाजी मत लगाओ,
Don't stake your life.
Don't stake your life, अपनी जान की बाजी मत लगाओ।
अभी मुझे घर पर अंग्रेजी बोलने में शर्म महसूस होती है। अगर ऐसा अगर ऐसा है तो इसको अंग्रेजी में हम बोलेंगे
I fight shy in speaking English at home.
I fight shy in speaking English at home. मुझे वहाँ जाने से ऐतराज़ नहीं है। इसे अंग्रेजी में बोलेंगे
I mind to go there.
I mind to go there. मुझे वहाँ जाने में ऐतराज़ है। मुझे वहाँ जाने में ऐतराज़ है, इसका होगा I mind to go there. मुझे वहाँ जाने में ऐतराज़ है। अगर वही कहना होगा मुझे आई मुझे वहाँ जाने में ऐतराज़ नहीं है, I mind to not go there. इसका होगा I mind to not go there. मुझे वहाँ जाने में ऐतराज़ नहीं है। वह हमेशा खाते रहता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमेशा खाते रहते हैं, पढ़ते समय भी खाएंगे, बिस्तर पर बैठे रहेंगे तो भी खाएंगे, टीवी देखते समय भी खाएंगे। तो उनके लिए हम अंग्रेजी में प्रयोग करेंगे
He always keeps on eating.
He always keeps on eating. वह स्कूल के समय में हमेशा खाते रहता था। इसके लिए हम बोलेंगे
He always kept eating on school. Sorry. He always kept on eating in school time.
He always kept on eating in school time. यहाँ खाते रहता था, पास्ट टेंस है, इसलिए कीप ऑन को कर दिए हम केप्ट ऑन। अगर प्रेजेंट में होगा तो कीप ऑन होगा और पास्ट में है तो केप्ट ऑन। तो यहाँ होगा he always kept on eating in school time. आज बारिश हो सकती है।
It may rain today.
It may rain today. आज बारिश हो सकती है। तो कैसा लगा आपको यह वीडियो? अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो कृपया करके लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।